करनाल की सिविल लाइन में प्रेस कोंफरेंस का आयोजन कर विदेश भेजने के नाम पर लाख रुपे की ठगी करने के बारे में खुलासा किया गया पूलिस अधिकारी ने जानकारी देते हुए बताया कि कर्णाल में विदेश भेजने के नाम पर पैसे एटने का मामला सामने आया था जिसके चलते पूलिस अधिक्षक सुरेंदर भोरिया के अधेशा नुसा टीम का गठन कर मामले की जांच परताल शुरू कर दी गई जिसके चलते प्रगट सिंग को गिरफतार करने में सफलता प्राप्ट की गई उन्होंने बताया कि प्रगट सिंग को भटिंडा से गिरफतार किया गया है इनके कबजे से तीन लाक रुपे और एक गाड़ी भी बरामत की गई है उन्होंने बताया कि इनके दो अन्य आरोपी और इस कबूतर बाजी में शामिल है जो एक विदेश में रहता है और एक बटिंडा में ही रहता है जिसको भी जल से जल गिरफतार कर लिया जाएगा उन्हों ने आम लोगों से अपील की कि ऐसे कभूतर बाजी करने वाले और पैसे एटने वाले विदेश में भेजने वाले लोगों से साफदान रहे और कानूनी तरीके से ही विदेश में जाने वालों की प्रक्रिया अपनाए और धोके बाजों से बचे श्यसाब गया देश से, मैंने इंस्पेटरा अपकी नगरादी में परकरण सिंग पगड़ करके इसको गिरतार किया, तोराने गिरतारी इसके कबजा से 30 लाग रुपे की बरामद की है और जो वरता अपे तुन वारता अपने परियोगा हैं वरामद की चाल अपकी सामें बरा इननों ने क्यानुमा लाग पजा अजार पे लिये देश, साथ बुच्छों में नाम के विदेश बेश बेशने लाग है। तो परामाद तीस लाग की बराम की होता है। तो जैसा कि आप में देखा थे साथ आत्मी के पेसे थे। तो लगवत कितने राशी होगी टोटल? टोटल क्याणों लाग पजा अजार पे तीस लाग पे बराम की होता है। इसके खिलाब पहले भी माम ले हैं वहां पटिंटा में। ऐसे ही फ्राण के दो तिन माम मुगत में पहले भी दर्ज है। जैसार वहीं की जाएगे है। इनके खिलाब पने गिर्पतार कर लिया इसको और आके जो भी साथ पियंग को भी गिर्पतार किया जाएगे। ऐसे ही लिटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकोन को दबाए।